Reason for the exceptional electronic configuration of chromium and copper. पहला रीजन तो मैंने दे दिया सिमेट्रिकल। देखो वो सिमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन था, ये है, ये है भाई मन सिंह दे रहा हूँ, NCERT में भी लिखा है। तो ये कॉन्फ़िगरेशन देते हैं कि ये रीजन देते हैं कि ये रीजन है, ठीक है। सिमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल होते हैं। So symmetrical elect distribution of electrons. Second reason है जो अपन को समझना है, that is greater exchange energy for the observed electronic configuration, half filled और फुल्ली फिल्ड। जो ऑब्जर्व मतलब क्या देख रहे हैं, जो फुल्ली फिल्ड है या जो हाफ फिल्ड है वो स्टेबल है, उसका रीजन है उसमें एक्सचेंज एनर्जी ज़्यादा होता है। अब सवाल ये उठता है ये एक्सचेंज एनर्जी क्या होता है। तो पहले अपन एक्सचेंज एनर्जी समझते हैं, फिर हम ये समझ पाएँगे कि ये इसमें इस तरीके से पैटर्न क्यों आता है, कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट देन एक्सपेक्टेड क्यों आता है। समझ में आ रहा है? देखो Copper के अंदर सारे मतलब फुल्ली फिल्ड हैं, जो डी की बात कर रहे हैं, और एक हाफ फिल्ड है। अगर अपन Chromium की बात करें, सारे हाफ फिल्ड थे, दैट तो सिमेट्री है, हाफ फिल्ड फुल फिल्ड ज़्यादा स्टेबल होते हैं। Chromium में वो आखिरी वाले दोनों हाफ फिल्ड थे, ठीक है, और अपना एस और डी इसके अंदर देखो एक फुल्ली फिल्ड है, एक हाफ फिल्ड है, ठीक, तो सिमेट्रिकल हो गया, और ये ज़्यादा स्टेबल होते हैं हाफ फिल्ड फुल्ली फिल्ड। उसका रीज़न क्या है? Exchange energy. But the question is what is exchange energy. तो अपन समझते हैं एक्सचेंज एनर्जी क्या होता है, समझेंगे एक्सचेंज एनर्जी क्या होता है। So the energy released due to exchange of positions between electrons of same spin within a subshell is called exchange energy. तो as name was suggesting, there will be some exchange. यहां पर वो एक्सचेंज ऑफ पोजीशंस होता है, मतलब एक सबशेल के अंदर सेम स्पिन के इलेक्ट्रॉन अपनी पोजीशन एक्सचेंज कर सकते हैं। जितनी ज्यादा ये पोजीशन, क्या होता है अभी अपन देखें एग्जांपल से, जितनी ज्यादा ये पोजीशन एक्सचेंज पॉसिबल होंगी उतनी ज्यादा एक्सचेंज एनर्जी निकलती है, एनर्जी रिलीज होती है। और एनर्जी अगर रिलीज हो रही है तो that will provide stability, that is the idea. मतलब greater the number of possible exchange, greater will be the exchange energy. अब अपन जरा देखते हैं कि किस चीज की एक्सचेंज बात कर रहा हूँ, कैसा पोजीशन। तो अपन एग्जाम्पल डायग्राम बनाएँ तो समझ में आएगा अपन को। तो देखो, सो, और एनर्जी रिलीज होगी तो स्टेबिलिटी आएगी, greater is the stability of atom. तो अपन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं और नंबर ऑफ एक्सचेंज पॉसिबल देखते हैं कि किस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए कितना एक्सचेंज पॉसिबल होगा। अगर डी की बात करते हैं, एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो भाई मैंने बोला उस सबशेल के अंदर किसी से एक्सचेंज करेगा या कोई है ही नहीं तो किससे एक्सचेंज करेगा, अकेला एक आदमी किससे क्या एक्सचेंज करेगा, ठीक है। सो सिंगल कोई एक्सचेंज नहीं होगा। अगर मैं बोलूं डी के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है सेम सबशेल के अंदर with electrons of same spin, तो दो स्पिन है, सेम स्पिन है, ये अपने आप में मतलब ये वाला यहाँ आ सकता है, ये वाला यहाँ पोजीशन एक्सचेंज कर सकता है, एक एक्सचेंज पॉसिबल है, ये यहाँ जाए, ये वाला यहाँ जाए। अच्छा, तीन की अगर बात करें तो एक ही एक्सचेंज पॉसिबल है, तो अगर तीन की बात करें, तीन इलेक्ट्रॉन, कितने एक्सचेंज पॉसिबल होंगे? तीन। कैसे? ये वाला इससे एक्सचेंज कर ले, ये वाला इससे एक्सचेंज कर ले, और ये दोनों आपस में एक्सचेंज कर ले, कितने पॉसिबल हो गए? तीन, टू प्लस वन, तीन एक्सचेंज पॉसिबल है, ठीक है। अच्छा, अगर अपन चार अनपेयर्ड की बात करें इस तरीके से, सेम स्पिन में होगा एक्सचेंज, ठीक है, डिफरेंट एक्सचेंज में नहीं, डिफरेंट स्पिन में नहीं होगा। सो, अब कितने एक्सचेंज पॉसिबल होंगे इसके अंदर? देखो ये तीन हो गए, ये इससे दो, ये एक। अब अगर तुम बोलो ये इससे करा लो तो वो सेम हो जाएगा, वैसा नहीं, डिफरेंट काइंड देखना है अपन को। तो छः मतलब थ्री, कितना था पहले, एक दो तीन, three plus two plus one, six exchange आ गए। ग्रेटर दी एक्सचेंज पॉसिबल, ठीक है, greater will be the exchange energy. पांच की बात करें तो अगर पांच सेम स्पिन के इलेक्ट्रॉन ले लेंगे एक सबशेल के अंदर तो कितने एक्सचेंज पॉसिबल होंगे? देखो चार, ये तीन, ये दो और ये एक, मतलब चार प्लस तीन प्लस दो प्लस एक, दस। Now this is the idea कि अगर अपन इस तरीके से लेते हैं, सपोज याद है Chromium का एक्सपेक्टेड सपोज ये था, उसमें कितने एक्सचेंज पॉसिबल होंगे? छह। ये वाला क्यों आ रहा है? इसमें ज्यादा एक्सचेंज पॉसिबल है तो एनर्जी ज्यादा रिलीज होगी, और अगर ज्यादा एनर्जी रिलीज हो रही है तो स्टेबिलिटी आएगी। तो this is the reason, stability आएगी। तो greater exchange energy is release, greater will be the stability. Now because of this greater exchange energy which is due to greater number of exchange of positions, we observe, हमें दिखता है Chromium के अंदर वो कॉन्फ़िगरेशन जिसमें ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, हाफ फिल्ड। अगर ये टोटल हाफ फिल्ड है, देखो ज्यादा एक्सचेंज पॉसिबल है। अगर कंप्लीटली फिल्ड है उसमें भी बोल सकते हो, उसमें दस ये करेंगे, दस अपोजिट वाले कर लेंगे तो बीस हो जाएंगे, बट एक्सचेंज ज्यादा होंगे। इन केस जहां पर you know ऐसे पांच थे और चार फिर वो पेयर्ड थे, टोटल चार पेयर्ड हो गए थे, एक अनपेयर्ड था, समझ में आ रहा है? उसमें कम एक्सचेंज होंगे और फुल्ली फिल्ड वाले में भी ज्यादा होंगे। ऐसे देखो ना, एक सबशेल के अंदर जो अनपेयर्ड है पांच, वो दस एक्सचेंज करेंगे, समझ में? दिस इज द रीजन, ठीक है। इसको अपन और एक बार देखते हैं। तो D five configuration will have greater exchange energy than D four configuration, this is the reason, ठीक है। तो अपन एक्सचेंज एनर्जी समझ में आ गया। अब इसको Chromium Copper में, Chromium और Copper में लगा के देखते हैं और देखते हैं can we explain those configuration.
तो Chromium का कन्फिगरेशन देखते हैं। हमें जो एक्सपेक्टेड था वो ये था, ठीक है, फोर एस के अंदर दो होंगे, थ्री डी के अंदर चार होंगे, ठीक है। अच्छा, कन्फिगरेशन बोलेंगे three D four, four S two और पैरा हो। हमें ये लग रहा था बट ऐसा नहीं था। होता क्या है, हमने देखा था आर्गन फोर एस के अंदर एक और डी के अंदर पाँच, जो इस तरीके से होंगे। तो साफ साफ तुम्हें दिख रहा होगा इसमें ज़्यादा एक्सचेंज पॉसिबल होंगे, ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी। बट इसको ऐसे समझो ज़्यादा अच्छा है। फोर एस के अंदर देखो हुआ क्या अल्टीमेटली, हमें जो एक्सपेक्टेड था और जो ऑब्जर्व में आया उसमें अंतर ये है, फोर एस का देखो एक इलेक्ट्रॉन जंप होके थ्री डी में चला गया। ऐसा देखो, अगर ऐसा देखेंगे तो एक प्रॉब्लम आएगी, डाउट ये आएगा, सर आपने बोला था कि ये तो कॉन्फ़िगरेशन हो गया, फोर एस की एनर्जी कम है, थ्री डी की एनर्जी ज़्यादा है, तो अगर लोअर से हायर एनर्जी में जंप करेगा इलेक्ट्रॉन तो वो देनी पड़ेगी एनर्जी, एनर्जी दोगे तो कुछ चीज़ अनस्टेबल हो जाती है। मतलब इसको यहाँ से यहाँ भेजने में एक्साइटेशन एनर्जी लगेगी, एक्साइट किया ना लोअर से हायर एनर्जी लेवल पर, तो ये तो पॉजिटिव आएगा, देनी पड़ेगी, अनस्टेबल हो जाएगा। नहीं, इसका रीजन ये सही बात है, देनी पड़ेगी, लेकिन जब हम एक्साइट कर देंगे, सपोज उसमें देनी पड़ी सपोज पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना, उसके बाद ज्यादा एक्सचेंज पॉसिबल होंगे और वो ज्यादा पॉसिबल एक्सचेंज की वजह से इसमें से निकल जाएगी एक्सचेंज एनर्जी, वो निकलेगी और वो निकल रही है, सपोज वो निकलती है सेवन ईवी, देनी पड़ी पांच ईवी because of excitation, but जो निकल गई वो कितनी है सेवन ईवी, तो नेट क्या हुआ, एनर्जी निकली कितनी टू ईवी, एनर्जी टोटल निकली, ये क्या हो गया स्टेबल, इसने स्टेबिलिटी दी। तो अपन ये ऐसा समझा सकते हैं इसको और अच्छे से आंसर कि in chromium and copper, because वरना तुम और भी जगह ऐसे डाउट बोल सकते हो, सर यहाँ क्यों नहीं कराया एक्साइट, यहाँ क्यों नहीं कराया, यहाँ इसलिए करा सकते हैं बिकॉज एक्सचेंज एनर्जी जो है, मैंने एग्जाम्पल लिया seven EV, that is greater than excitation energy. जो एनर्जी लगती है अपन को एक्साइट करने के लिए उससे ज्यादा है एनर्जी निकल जा रही है in process of exchange energy, and therefore we have exceptional electronic configuration of chromium. ठीक है, सो ये अपना हो गया Chromium का एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक। अब Copper में देखते हैं सेम चीज लगा के सेम कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं क्या? यस, ट्वेंटी नाइन होता है Copper. Copper की बात करेंगे तो याद है ये हमें एक्सपेक्टेड था फोर एस थ्री डी, हमें लग रहा था इस तरीके से आएगा कि फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन और इस तरीके से argon three D nine four S two, और ये पैरा था, यहाँ पैरा आएगा मतलब नहीं निकल के आ रहा। ठीक है, ये एक्सपेक्टेड था बट ऐसा नहीं था, याद है ये नहीं था। क्या ऑब्जर्व करते हैं अपन, फोर एस के अंदर एक और थ्री डी के अंदर सारे पेयर, तो देख रहे हो कितने सारे सेम स्पिन के हो गए इसके अंदर, कितने ज्यादा एक्सचेंज होंगे, है कि नहीं, इसमें ज्यादा एक्सचेंज होंगे, ज्यादा एनर्जी रिलीज होगी। सही बात है, हमें फोर एस से थ्री डी में भेजने के लिए एनर्जी देनी पड़ी होगी, ठीक है, तो अपन को देनी पड़ी होगी, बट एक्सचेंज में ज़्यादा निकल गई होगी, इसीलिए ऐसा हो रहा है। Getting my point? सो इसका रीजन कैसे बोलना है, समझ में आ रहा है? That chromium and copper have exceptional electronic configuration because there is released exchange energy. But even better answer, in those cases, the exchange energy that is released is greater than the excitation energy that was required. ठीक है, so this is the second reason. पहला सिमेट्रिकल था, सिमेट्री अच्छा सुंदर दिख रहा है, सिमेट्रिकल है। Second is this, the exchange energy is greater than excitation energy. What is exchange energy? Energy released due to exchange of position of electron within a subshell. ठीक है, so chromium and copper have exceptional electronic configuration as their exchange energy is greater than during the formation of configuration is greater than required excitation energy. तो ये रीजन हो गया Chromium Copper का।